Good morning, welcome to my new vlog. I hope आप ठीक होंगे, हम भी सब ठीक है। और आज का मौसम बहुत अच्छा है, आपको दिख गया होगा कि बैकग्राउंड में आज शायद आठ बजे धूप निकल गई थी। दीवार पे धूप आ रही है, फेस पे भी आ रही है। पर आज का मौसम इतना अच्छा है कि सर्दी है ही नहीं, गई थी जितने दिन की। और करते हैं काम, खिंडा पड़ा है अभी।
मैंने आटा लगा लिया, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं सेम वैसे ही आटा लगाया, सॉफ्ट में ही लगाया है, ऐसा कुछ नहीं किया अलग परांठा बनाने के लिए। और पहले मैंने लोई बना के सबसे पहले रोटी बेल ली है, इसमें हल्का सा कट दिया है आधे हिस्से में, फिर मैंने घी लगाया है पूरे परांठे पे। अच्छे से लगा ले, इतना भी ना लगाए जो हम बनाए वो बाहर निकले, इतना लगाए इसके अंदर ही रह जाए। घी लगाने के बाद हम सूखा आटा ज़रूर डालेंगे, सूखा आटा नहीं डालेंगे तो हमारे परांठे में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, जो हम चाहते हैं वो ऐसा ना बने, तो सूखा आटा ज़रूर डालें। और एटेंगल की तरह मोड़ते चले जाओ आट मतलब लोई को, रोटी को, ये बहुत आसान तरीके से बन जाएगी। तरीका तो बहुत है, आपको मैं आसान तरीका बता रही हूँ। जब भी अपना बच्चा मांगे तब अपने बना के फटाफट दे दे। ये लोई बन गई है। ये मैं हमेशा परांठा बनाती हूँ जब घी के हाथ लगा के ही बनाती हूँ, कभी सूखा चून से नहीं बनाती। आप सूखा चून से भी बना सकते हो और घी की जगह ऑयल भी यूज कर सकते हो। मैं घी से ही बना रही हूँ, आपकी इच्छा अनुसार बनाइए। और फिर से हम रोटी की तरह बेल लेंगे इसको। ये रोटी बन गई है मेरी। ये आपको शायद वो तवा मैं इस तरफ गर्म कर ही लिया था और अब गिरते हैं तवे पे। ये पकता है और इसे बोलते हैं मल्लू परांठे। ये मैदा के भी बनते हैं, मैं बना रही हूँ गेहूँ के आटा का, क्योंकि सेहत के लिए अच्छा होता है। गेहूँ मैदा सबसे सेहत के लिए हानिकारक है, इसलिए मैं हमेशा ज़्यादा से तर जो भी कुछ भी ट्राई करती हूँ हमेशा गेहूँ के आटे से ही करती हूँ, तो इसलिए मैं गेहूँ के आटे से ही कर रही हूँ। और मैं तेल यूज़ नहीं करती, हमेशा मैं घी यूज़ करती हूँ। तेल मेरा बहुत कम दिखेगा, नहीं कोई भी चीज़ करो मैं घी घी अच्छा लगता है। और आप तेल में भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। वैसे भी तो बाहर से लेके आते हैं जब हमेशा तेल का ही आता है, हम घर पे हम कुछ भी ट्राई कर सकते हैं। और इसमें जो लाइनें गिरती है ना मल्लू पराठे की, वो गिर चुकी है। जब तक ये पकता है इतने हम दूसरा तैयार कर लेते हैं।
जैसे हम नॉर्मल परांठे बनाते हैं, वैसे ही घी लगाओ इस पर भी। ऐसा नहीं है कि अलग से। आपकी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा, नो प्रॉब्लम। जब तक हम रोटी बेल लेते हैं इसकी। मैं मल्लू परांठे पूरी फैमिली के लिए बना रही हूँ। आपको दिखाने के लिए नहीं, वैसे भी पूरी फैमिली के लिए बना रही हूँ। मैं तो चाहती हूँ जो भी कुछ मैं बनाऊँ, आप लोग भी ट्राई करें। आसान तरीका से, क्योंकि हर आदमी, हर लेडीज़ मतलब कोई भी इंसान बाहर नहीं जा सकता। तो ये नहीं कि ज़रूरी नहीं बाहर जाके ही खाए, घर पे बना के खाए और भी अच्छा लगेगा। ज़्यादा घी यूज़ नहीं होता इसमें, जैसे नॉर्मली परांठे बनाते हैं, ऐसे सेम उतना ही घी यूज़ होगा। ऐसा नहीं कि भाई मल्लू परांठे बना रहे के एक्स्ट्रा घी लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मली ही होता है। वो भी पक रहा है, जब तक हम इसके घी लगा लेते हैं। सूखा चून ज़रूर डालिए, सूखा चून से ही ना अलग अलग छल्ले बनते हैं। अगर हम नहीं डालेंगे तो नॉर्मली परांठे होते हैं ना, जो गीले गीले हो जाते हैं, तिकोने में होते हैं ना, बीच का हिस्सा जो गीला होता है वो हो जाता है। तो ये सूखा चून डालने से गीला नहीं होगा, करकरा सा और बनेगा जितना भी बनेगा। ये मेरा पहला तरीका है आपको मल्लू परांठा बनाने का तरीका, आसान तरीके से ऐसे बना सकते हैं। और दूसरा तरीका भी मैं आपको दिखाऊंगी। इस वीडियो में दो तरीके यूज़ किए हैं बनाने के लिए, बेस्ट कौन सा रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये मेरे बन के रेडी हो गया है। और ये मैं छोला की सब्ज़ी बनाई है, उसके साथ बच्चों को दे रही हूँ मल्लू परांठे। मेरे बच्चे बहुत खुश हो खाते हैं, क्योंकि हमने कई बार खाया हुआ है बाहर से लेके, तो बच्चों को बहुत चॉइस है मल्लू परांठा खाने के लिए। तो इसलिए आज मैंने सोचा कि मतलब घर पे ही बनाते हैं। अब देखो मेरे बच्चा कैसा बोला कि मम्मी ऐसे करो अच्छा लगेगा। मैंने ज़्यादा कर दिया तो बोल रहा है कि नहीं मम्मी ऐसे नहीं करना चाहिए था आपने, ऐसे करो, हाथ दिख रहा है ना आपको, ऐसे करके दिखाओ। देखिए लच्छे लच्छे हो गए ना अलग अलग, बहुत टेस्टी बनता है। देखो छोले की सब्ज़ी मैंने बना दी थी पहले ही, और मल्लू परांठे में बाद में
रोटी बनाने के लिए धनिया ली है।
इसमें हम घी लगाएंगे जैसे हम पहले किया था, और इसमें फिर से सूखा चून डालेंगे। ये हमारा दूसरा तरीका है बनाने का। मैंने बताया था आपको सूखा चून ज़रूरी, बहुत ज़रूरी है ये डालना, अगर नहीं डालेंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। और ये अब ये मेरा दूसरा तरीका है आपको दिखाने के लिए। पहले मैं आपको दिखा चुकी हूँ। दूसरा, आप चक्कू से भी कटिंग कर सकते हो। मेरे पास ये है कटर है मेरे पास पिज़्ज़ा काटने का, तो मैं इससे काट लूँगी क्योंकि ये आसानी से कट जाता है। आप चक्कू से भी काट सकते हो, अलग अलग फाँक कर सकते हो, जैसे मैं बता रही हूँ ऐसे रोल कर सकते हो। इसमें एक तीसरा तरीका और बताऊंगी, आप वीडियो एंड तक देखते रहना। इसमें तीन तरीके निकाल दिए मैंने, मैंने सोचा दो तरीका से ही बताऊं, तो मुझे ऐसे में थोड़ा सा टाइम लग गया था बनाने में। जैसे मैं रोल करके दिखा रही हूँ आपको, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, पर आसान है और पहले वाले से बेस्ट बना है ये। थोड़ा टाइम लिया है पर थोड़ा टाइम लिया है पर रोल अच्छे से बन गया है और अच्छे से अलग अलग भी दिख रहा है बिल्कुल। ये मुझे लगता है सबसे बेस्ट बनेगा ये। इसका भी एक आसान तरीका मैंने ढूंढ लिया है, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगी। वीडियो आप देखते रहना। हम पहले की तरह इसको फिर से रोटी बना लेंगे रोल करने के बाद, और तवे पे डालेंगे। सेम घी जैसे हम पहले किया था वैसे ही सेम ही होगा। ये पकते हैं जब तक हम बच्चों को खाना डाल देते हैं। पहले तरीके से मैंने दो तीन परांठे बना चुकी थी और मैं बच्चों को मैं खाना डाल रही थी। जब तक ये पकने के लिए मैंने रख दिया था कि जब तक ये पकेगा जब तक मैं बच्चों को खाना डाल देती हूँ, क्योंकि गरम गरम ही सबसे अच्छा लगता है। ठंडे होने से फिर वही थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, इतना टेस्ट नहीं आता ठंडे में। ये कैमरे में अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा, नहीं तो अच्छे से लच्छे बने हैं इसमें। मैं कोशिश कर रही हूँ कैमरे में देखने के लिए, पर नहीं हो रहा है। तो कैमरा कहीं ना कहीं मेरा दूर रखा है, फिर भी मैं आपको पास में करके दिखाऊंगी। इसलिए मैंने वीडियो भी शूट नहीं की, क्योंकि मैं सोच रही थी कि अच्छे से दिखाई दे आपको, मतलब अच्छे से समझ पाए आप परांठे कैसे बनाने हैं। मैंने वीडियो बिल्कुल भी कटिंग नहीं की, मंदी गैस में बना रही हूँ क्योंकि मुझे बीच बीच में कई काम कर रही हूँ, साथ में बच्चों का खाना डालती हूँ तो कहीं जल ना जाए, इसलिए स्लो मीडियम कर दिया है मैंने। आप अपने तरीके से बना सकते हैं, थोड़ा सा तेज़ भी कर सकते हो। ये हमारा परांठा सिक गया था एक साइड से, तो हमने घी लगा दिया है और साथ में हम दूसरी साइड से भी घी लगा देंगे।
जैसे हम नॉर्मल परांठे पे घी लगाते हैं, ऐसे ही लगाना है। अरे ये बन के रेडी हो गया है। और आपको देखो अच्छे से, देखो अब इसमें अच्छे से छल्ले डल रहे हैं, इसमें लच्छे बन रहे हैं मेरे अच्छे से, देखो अलग अलग हो रहा है सब कुछ। ये कैमरे में अच्छे से आ भी रहा है, पहले वाले से बेस्ट बना है ये, बिल्कुल बहुत ही अच्छा बना है। ये हमारा तीसरा तरीका, सेम प्रोसीजर रखेंगे जैसे हमने पहले रखा था। घी लगाएंगे, सूखा चून डालेंगे और फिर हम कटिंग करेंगे। सेम है ये। ये शायद मैं सूखा चून बुरकना भूल के दोबारा डालूंगी, ध्यान नहीं रहा कि सीधी रोटी बना के सीधी कटिंग कर दी, मैंने घी भी नहीं लगाया था। कोई दिक्कत नहीं है, वैसे कटिंग करने के बाद भी हम घी लगा सकते हैं। क्यों दिखाने के चक्कर में मैं थोड़ा सा पीछे रह गई करने में। अब देखो ये, ये वाला थोड़ा कठिन था। अब ये हमारा दू-, तीसरा है प्रोसीजर जो हम आपको दिखा रहे हैं। एक दूसरे पर रखेंगे, उठाएंगे और रखेंगे। ये सबसे आसान लगा मुझे और, और सबसे बेस्ट भी, मतलब बेस्ट तो दूसरे वाला था, ये सेम ही हो गया। तो ये हम एक साथ रोल करेंगे इसको। उसमें हमने एक एक करके रोल किया था, उसमें पूरा टाइम लग जाता है। पूरी फैमिली के लिए खाना बनाएंगे तो हमें थोड़ा सा लेट हो सकता है। जैसे अब ये तीसरा तरीका मैं दिखा रही हूँ मैं आपको, एक दूसरे पर रख के रोल बनाना, तो वो सबसे बेस्ट है, सबसे जल्दी बनता है, बहुत ही जल्दी बनता है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। वो एक साथ रोल हो जाते हैं हमारा सारा, नो प्रॉब्लम। देखो ये, ये सबसे अच्छा लगा मुझे और बनाने में बहुत जल्दी बन गया ये। हम फिर से इसको अब रोटी बना लेंगे इसको सेम तरीके से, तीनों सेम ही थे। हल्का घी का हाथ भी लगा के बना सकते हो। वैसे मेरा चकला घी का हो चुका है, घी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे। और एक तवे पर रख रखा है, वो भी मेरा चल ही रहा है अभी। जैसे हमने पहले बढ़ाया था वैसे हमने अपना परांठा बढ़ा दिया है और अब सेक लेंगे। तवे पे डाल दिया है और देखो सेम लच्छे पड़े हैं, सब कुछ सेम है, सब कुछ छल्ले वगैरह सब कुछ सेम है। ये अच्छा तरीका भी है, सबसे बेस्ट है। आपके आपको मैंने तीन तरीके दिखाए, तीन में से तीसरा जो लास्ट का था वो सबसे बेस्ट था। सबसे देखो दिख रहा है ना मल्लू परांठे, आप अपने यूट्यूब पे सर्च मार के देखना, सेम दिखेंगे मल्लू परांठे। मेरा आटे के है, वे मैदा के दिखेंगे।
देखो, सब में छल्ले डले हुए हैं, सब में। बहुत ही अच्छा है। और बना, मेरे बच्चों ने खाना खा लिया था और मैं अपने लिए बना कर रख लिए हैं। अरे मैं खाते, देखो, हिलाने से भी अलग अलग छल्ले पड़ जाते हैं। बहुत ही अच्छा बना है।
हमारे परांठे बन गए हैं, लच्छेदार आटे के बनाए हैं। वाह, सब बच्चों ने खा लिया है, बहुत अच्छा लगा। और
खाना खा लिया था, मलू पराठे बहुत ही अच्छे थे, बहुत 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 ही अच्छे थे। आप भी ट्राई करना, सच बोल रही हूँ, बहुत अच्छे और फैमिली वालों को बहुत अच्छा लगेगा। ऐसा लग रहा है मुझे बाहर का मलू पराठा छोड़ो, अपने घर पे आटा का बनाओ, मैदा को बाय बाय टाटा टाटा करो और आटा का एक नंबर का बनता है। बिल्कुल भी आप भी ट्राई करो, अपनी फैमिली वाले को खिलाओ, बहुत ही अच्छा रहा। बच्चे बहुत खुश हो गए। तो ये कैमरा का आगे तो आ नहीं रहे, पर ठीक है, मैं आपको बता देती हूँ, आज बहुत खुश हो गए। मिलेंगे कल वाले ब्लॉग में, करते हैं एंड यहीं पे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। अगर नए हैं तो मेरे चैनल पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।
फाइनली हमारा आ ही गया गाजर पाक। बहन ने आज ही काटा था और आज ही हमारे पास वीडियो भेजी थी हमने ईशा ऑर्डर दिया। सुबह गाजर पाक निकली और शाम को भेज दिया। तो अच्छा लगा थैंक यू बहन गाजर पाक भेजने के लिए। हमारे बच्चे बहुत खुश हुए तो आपने भिजवा दिया। थैंक यू थैंक यू बिल्कुल गिल है, आज का ही बना हुआ है ना। कल ही अपने लिए निकाल लेंगे। <laughs> क्या कहना है?
नहीं।
गाजर पाक के बारे में।
बढ़िया।
<laughs>